तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे सैमसंग के One UI 6.0 इस्टेबल अपडेट के बारे में क्योंकि रिसेंटली One UI 6.0 इस्टेबल वर्जन के बारे में न्यूज आई है तो वीडियो को अंतर तक देखेगा और लाइक कर दिजेगा अस वीडियो को साथी चैनल पर अगर पहली वर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजेगा नमस्कार दोस्तों मिरा नाम है प्यूज शराब देखरा है हमारा यूट्यूब चैनल तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू करते हैं तो रिसेंटली एक न्यूज आई है कि यहाँ पर जो वन यूज शिक्स का एक नया फार्म बेर स्पोर्ट किया गया है यहाँ पर अब देख सकते हैं लेटेश्ट बिल्ड नंबर और ये जो अपडेट है बताया जा रहा है कि निफ्ट इस्टेबल अपडेट होने वाला है दोस्तों तो देखिए पांच अक्टूबर को सैमसेंग का डेवलापर कॉन्फरेंस था जिसमें सैमसेंग ने वन यूज वाई 6.0 को ओफिशली एनाउंस कर दिया है दोस्तों और अब जो है वो सैमसेंग इस्टेबल अपडेट देने वाला है हाली में सैमसेंग ने वन रोल आउट किया जिसमें हमें कुछ ज़्यादा फीचर तो देखने को नहीं मिले लेकिन जो फांवेर है उसको इस्टेबल कर दिया गया लेकिन यहाँ पर एक और भी चेंज किया गया है यहाँ पर जो अभी गूगल की तरफ से एन्डुआइड 14 का बिल्द था वो सैमसें ने यहाँ पर एड किया है जो इस्टेबल गूगल ने एन्डुआइड 14 का वर्जन रिलीज किया है वही से बिल्द हमें 1EY 6.0 बीटा 6 अपडेट में देखने को मिल रहा है और अब ऐसा लग रहा है कि नेक्ट जो अपडेट है वो इस्टेबल अपडेट है दोस्तों क्य जो कि पिछले साल की अगर बात करें 1EY 5.0 जब आया था तो 12 अक्टूबर का सैमसेंग का डेवलापर क्रॉनफरेंस था और 25 अक्टूबर को सैमसेंग ने ओफिशल अपडेट रिलीज कर दिया था तो इस बार भी हो सकता है कि हमें जो अपडेट है वो 16 से 20 अक्टूबर क बीच में देखने को मिले क्योंकि इस बार जो है सैमसेंग का डेवलापर कॉन्फरेंस भी जल्दी हो गया है तो जल्दी अपडेट मिलेगा दोस्तों तो देखते हैं सैमसेंग फ्यूचर में क्या करता है और बिगर कोई न्यूज आते है या फिर अपडेट आता है तो करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर दिजेगा मैं मिलता हूँ आप से नेक्स्ट वीडियों तबता के लिए जय हिंद वंदे मात्रम